हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप करो आप सब अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे TCP Header के बारे में, ठीक है। TCP Header में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है जिनको यूज़ करके हम अपने डाटा को ईजिली भेज सकते हैं, ठीक है। अब वो कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन होती है, किस तरह से हम उसको यूटिलाइज करते हैं, वो सीखते हैं। तो देखिए TCP Header में सबसे पहले आपको मिलता है सोर्स पोर्ट, ठीक है। ये क्या करेगा, जो आपका सोर्स होगा उसकी पोर्ट नंबर को अपने पास स्टोर करके रखेगा, ठीक है। फिर होता है आपका Destination Port, ये भी आपका 16 बिट का होता है। तो टोटल ये फील्ड जो बन जाता है वो 32 बिट का बन जाता है। इसी तरह से ये भी फील्ड भी आपका 32 बिट का होता है, तो ये भी आपका 32 बिट का होता है। एक्नॉलेजमेंट नंबर भी आपका 32 बिट का होता है, ठीक है। अभी क्यों क्यों यूज़ करते हैं वो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, ठीक है। सारा एक ही वीडियो में कवर नहीं होगा। आज सिर्फ हम लोग बताएंगे सोर्स पोर्ट, Destination Port और Sequence नंबर, ठीक है। इसमें भी क्या क्या प्रॉब्लम आती है, किस तरह से हम Sequence नंबर को रखते हैं, ठीक है, क्या उसके पीछे का लॉजिक होता है वो जानेंगे, ठीक है। फिर एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है हमारा, फिर आता है हमारा हेडर जिसकी लेंथ होती है 4 बिट, ठीक है। फिर रिजर्व बिट होती है 6 बिट, और उसके बाद हमारे 6 फ्लैग होते हैं। इन सब फ्लैग्स का एक अनोखा अपना कुछ काम है जो अभी हम आगे जानेंगे, ठीक है। ये होती है आपके अर्जेंट बिट के लिए, ये हो गया एक्नॉलेजमेंट बिट के लिए, ये पुश बिट के लिए, रीसेट के लिए, ये सिंक्रोनाइजेशन के लिए, फिन बिट के लिए, ठीक है। तो हर एक जो फ्लैग होता है वो क्या करता है, एक एक बिट लेता है। तो यहाँ पर टोटल कितनी बिट हो जाएंगे, इसको मिला देंगे तो 6। तो यहाँ पर कितनी होगी, ये जो पार्ट है ये पार्ट कितने ले रहा है, 16 बिट ले रहा है, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट है ये कितने ले रहा है, 16 बिट ले रहा है। तो टोटल ये फील्ड कितने का हो गया, 32 बिट का ये फील्ड हो गया। फिर चेकसम होता है, ये भी आपका 16 बिट का होता है। और अर्जेंट पॉइंटर, देखिए अर्जेंट पॉइंटर और अर्जेंट फ्लैग दोनों में डिफरेंस होता है। एक इसी तरह से एक्नॉलेजमेंट नंबर और एक्नॉलेजमेंट फ्लैग दोनों में फर्क होता है, ठीक है। ये 32 बिट का है और ये 1 बिट का है, ठीक है। तो ये भी कितना होगा, 62 बिट का होगा, मतलब 16 बिट का होगा, मतलब 32 बिट टोटल यहाँ पर इस फील्ड को लगेंगे। तो यहाँ पर 32 बिट मतलब 4 बाइट, 4 बाइट यहाँ से, 4 बाइट यहाँ से और 4 बाइट आपका यहाँ से आ गया और 4 बाइट यहाँ से, तो टोटल कितना बाइट हो गया यहाँ पर, ये 20 बाइट हो गया, ठीक है। फिर आपका ये ऑप्शनल होता है, यहाँ पर 0 से लेकर 40 बाइट तक का, का, कितना भी वेरी कर सकता है। और यहाँ पर देखिए बिट्स की बात हो रही है, यहाँ पर जो डाटा आता है हमारे पास वो आता है बाइट्स में, ठीक है। तो यहाँ पर 0 से लेकर 40 बाइट्स तक डाटा आ सकता है, ठीक है। फिर ऑप्शनल डाटा हमारे पास ये आ गया, मतलब जो डाटा हम लोग भेजते हैं वो यहाँ पर से आ गया, ठीक है। अब देखिए TCP Header typically जो रेंज करता है वो 20 से लेकर 60 तक करता है। 20 से लेकर 60 तक क्यों करेगा, देखिए 20 तो आपका यहीं पर आ गया, ये तो कंफर्म है, ये तो होना ही है, ये तो ऑप्शनल पार्ट है, ठीक है। ये इसमें 0 बाइट्स भी हो सकता है और 40, 40 का, 40 का 40 भी हो सकता है। तो यहाँ पर 20 और 40 अगर ये ऑप्शनल भी सारा भरा हुआ होता है, ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा टोटल 60 बाइट, वरना अगर ऑप्शनल नहीं होता है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 20 बाइट। तो यहाँ पर वेरी कितने से कर सकता है हेडर, 20 से लेकर 60 तक। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि क्यों वेरी करता है 20 से लेकर 60 तक, ठीक है, कोई फिक्स साइज क्यों नहीं है, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है ऑप्शन में, ठीक है, ऑप्शन की वजह से 20 टू 60 आ सकता है, 20 तो हमारा फिक्स ही रहेगा, ठीक है। फिर आता था आपका सोर्स पोर्ट, फिर आता है आपका Destination Port. देखिए हमें पता है कि जो TCP है जो टीसीपी होता है वो क्या करता है, एंड टू एंड डाटा को ट्रांसफर करता है। एंड टू एंड मतलब ये क्या करेगा, पोर्ट नंबर निकालेगा। पोर्ट नंबर मतलब जो प्रोसेस होती है, प्रोसेस होती है उनके नंबर को निकालता है, ठीक है। वैसे एंड टू एंड कहते हैं, वैसे पोर्ट नंबर भी कह सकते हैं, वरना आप कह सकते हैं कि प्रोसेस का जो नंबर होता है, ठीक है, उसे, ठीक है, पोर्ट टू पोर्ट ट्रांसफर करेगा ये, ये इसका काम होता है। तो इसका काम क्या है कि जो भी प्रोसेस चल रही है, ठीक है, कोई सिस्टम आपने ले रखा है उसमें जो प्रोसेस चल रही है उनको एक नंबर असाइन करना, ठीक है, ये नंबर असाइन करना, उस नंबर जो असाइन हुए हैं उनसे डाटा लेना, ठीक है, डाटा लेगा ये, उन सभी से डाटा लेगा एक साथ। ऐसा नहीं होगा कि एक प्रोसेस ने डाटा मांगा उसको भेज दिया सीधे, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता। वो क्या करेगा, सबसे डाटा लेगा। और क्यों लेगा सबसे डाटा, ठीक है, कितना उसका बफर होगा जिसको भरेगा फिर ही डाटा भेजेगा, ये हम आगे जानेंगे आने वाली वीडियोस में, ठीक है। तो ये क्या करेगा, सबसे डाटा लेगा, जिसको मल्टीप्लेक्सिंग कहते हैं, डीमल्टीप्लेक्सिंग कहते हैं, जहाँ से डाटा लिया, ठीक है, फिर उसको ट्रांसपोर्ट लेयर में भेज दिया, और फिर जब डाटा वापस आया, ठीक है, वापस आया तो इनको प्रोसेस को देना भी है, किसी और प्रोसेस को, डेस्टिनेशन के प्रोसेस को देना भी है या उनसे लेना भी है। तो वहाँ पर से क्या करेगा, सारी प्रोसेस जो जो प्रोसेस इसने मांगी है, ठीक है, उन प्रोसेस में ये पास ऑन कर देगा। तो मल्टी मल्टीप्लेक्सिंग का भी काम ये करता है टीसीपी, ये चीज़ हमें पता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा सोर्स पोर्ट था वो क्या करेगा, जो भी हमारा डिवाइस है उसमें जो पोर्ट नंबर होगा उसको लेगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने मैंने एक डिवाइस लिया, ठीक है, इसमें एक प्रोसेस चल रही है जिसको मैंने एक नंबर दिया फोर्टी, ठीक है। अभी पोर्ट नंबर कैसे डिसाइड होता है, क्यों डिसाइड होता है, वो हम आगे जानेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि किस किस रेंज तक हम लोग पोर्ट नंबर दे सकते हैं। तो देखिए जो एस आपका सोर्स पोर्ट होता है, Destination Port होता है, उसकी दोनों की बिट कितनी है, सोलह बिट है। सोलह बिट है मतलब टू की पावर सिक्सटीन बिट्स है यहाँ पर, ठीक है, मतलब इतनी वैल्यूज हम प्रोवाइड करा सकते हैं। तो कितनी वैल्यू आ गई, जीरो से लेकर टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन, टू की पावर सिक्सटीन माइनस वन क्यों करा, मान लीजिए मेरे पास चार है, इसको मैं नंबर देता हूँ, इसको पहले को जीरो देता हूँ, इसको वन देता हूँ, इसको टू देता हूँ, थ्री देता हूँ, तो कितने नंबर मैं प्रोवाइड करा पा रहा हूँ, जीरो वन टू थ्री, बस तीन तक जा पा रहा हूँ, जबकि ये चार है, तो एक कम किया ना, तो हमारे पास टोटल कितने थे, टू हंड्रेड टू के पावर सिक्सटीन, तो उसमें से एक कम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जीरो से लेकर टू के पावर सिक्सटीन माइनस वन तक वेरी करता है, इतने पोर्ट नंबर पर होते हैं। तो अगर मैं इसको नंबर में देखूँ तो यहाँ पर कितना जाएगा, जीरो से लेकर टू के पावर सिक्सटीन होता है आपका sixty five thousand five hundred thirty five, right, five hundred thirty five इतने तक होता है आपका, ठीक है। इतने पोर्ट नंबर हम लोग असाइन कर सकते हैं। तो क्या सारे के सारे असाइन कर सकते हैं? नहीं, सारे के सारे असाइन नहीं कर सकते। उसका रीज़न क्या है कि यहाँ पर क्या होता है, इंटरनेशनल असाइंड नंबर अथॉरिटी, ठीक है, ये क्या है, एक अथॉरिटी, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पोर्ट नंबर अलोकेट करवाती है, ठीक है। इसके और काम भी हैं, जैसे आईपी एड्रेस अलोकेट करवाना, डोमेन नंबर सिस्टम को मैनेज करना और प्रोटोकॉल असाइनमेंट करना, ठीक है। तो अभी हम ये समझ लेते हैं कि ये जो है, ठीक है, इंटरनेशनल असाइंड नंबर अथॉरिटी, उसका काम क्या है कि वो पोर्ट नंबर को कुछ को रिजर्व रखती है और कुछ को हमें वेल नोन कराती है, मतलब हमें पता होता है कि हाँ ये जो पोर्ट नंबर है इसके लिए फिक्स्ड है। क्यों? क्योंकि देखिए जब कोड लिखेंगे, आप कोड लिखते हैं, जब किसी कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं उसके लिए कोड लिख रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ ये पोर्ट नंबर इसके लिए, उसको असाइन कराना पड़ता है वो पोर्ट नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जैसे एच हो गया, ठीक है, इसका पोर्ट नंबर कितना दिया जाएगा, 80, ये फिक्स है, ये हमें पता है, ठीक है। एफ टी पी जो हो गया, ठीक है, इसके लिए पोर्ट नंबर कितना है, 21 है, ठीक है। उसी तरह से आपका टेलनेट जो हो गया, इसके लिए कितना पोर्ट नंबर है आपका, 23 है। ये मैं बता चुका हूँ एच टी टी पी क्या काम करता है, एफ टी पी क्या काम करता है, टेलनेट क्या काम करता है, ठीक है। तो अगर नहीं भी बताया होगा तो मैं दोबारा बता दूंगा जब इनकी हम लोग बात करेंगे, डिटेल में जानेंगे जब इसको, ठीक है। तो ये सब पोर्ट नंबर इनको दिए जाते हैं। तो मेरे पास पोर्ट नंबर कितने हैं, sixty five thousand five hundred thirty five port number. तो क्या सभी के सभी वेल नोन होते हैं? देखिए एक मैं आपको आइडिया दे देता हूँ कितने से कितने वेल नोन होते हैं, कितने हमें मिलते हैं, ठीक है, जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये जीरो से लेकर आपके अप्रॉक्स वन थाउजेंड या फिर eleven hundred, one zero two four, one zero two three, इतना इतना जो होता है आपके ये वेल नोन होते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका one zero two three, one zero two four से आपका अप्रॉक्स अप्रॉक्स फिफ्टी थाउजेंड तक, फिफ्टी थाउजेंड तक जो होते हैं, वन जीरो टू फोर से फिफ्टी थाउजेंड तक आपके रिजर्व होते हैं, ठीक है। और उसके बाद जितने भी हमारे बचे हैं वो हम पोर्ट नंबर किसी भी प्रोसेस को असाइन करा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब हमें पढ़ना है सॉकेट्स को। अब सॉकेट की ज़रूरत क्यों पड़ी है, उससे पहले हम एक प्रॉब्लम समझ लेते हैं, फिर हम सॉकेट को समझेंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने क्या किया, मेरे पास एक डिवाइस था, ठीक है, इसमें कुछ प्रोसेस चल रही थी, एक दो प्रोसेस चल रही है, यहाँ पर एक Destination है, इसमें भी दो प्रोसेस चल रही है, ये आपस में कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो इसको मैं एक पोर्ट नंबर दे देता हूँ, मान लीजिए मैंने इसको पोर्ट नंबर दिया फोर्टी, मैंने इसको पोर्ट नंबर दिया एट्टी, ठीक है। अब ये जो पोर्ट नंबर है, ये पोर्ट नंबर है सेवेंटी और ये जो पोर्ट नंबर है ये है नाइन्टी, ठीक है, इनको पोर्ट नंबर दिया। अभी आपस में कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, अगर मैं सिर्फ आपका जो सोर्स एड्रेस है, ठीक है, एस पी है, और आपका जो Destination Port नंबर है, सिर्फ उसकी मदद से आइडेंटिफाई करना चाहूँ तो क्या मैं कर सकता हूँ? तो करके देखते हैं। देखिए, अगर मैं सिर्फ सोर्स पोर्ट फोर्टी और एट्टी इसको भेजता हूँ और इसकी मदद से आइडेंटिफाई करना चाहता हूँ कि कौन से प्रोसेस में है, तो यहाँ पर तो मैं कर लूँगा, ठीक है, क्योंकि एक डिवाइस ये फोर्टी वाला, ये Destination इसके बाद एट्टी वाले में चले जाएगी। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आएगी? प्रॉब्लम ये आएगी जब हमारे पास एक और डिवाइस है, उस पर भी एक प्रोसेस है। देखिए यहाँ पर आप अलग-अलग इंडिविजुअल प्रोसेस नंबर दे सकते हैं, लेकिन आप कैसे रोकेंगे कि किसी और डिवाइस में सेम पोर्ट नंबर ना हो? यहाँ पर भी ये पोर्ट नंबर फोर्टी हो सकता है, पॉसिबिलिटी तो है ही ना, ठीक है, पॉसिबिलिटी बहुत कम है लेकिन पॉसिबिलिटी तो है, ठीक है। यहाँ पर पोर्ट नंबर फोर्टी हो सकता है, एक और पोर्ट हो सकता है यहाँ पर एट्टी हो या सेवेंटी हो, एक पोर्ट नंबर ऐसा भी हो सकता है। तो जब ये इससे कम्युनिकेट करेगा, मान लीजिए इसी पोर्ट नंबर से भी ये कम्युनिकेट करना चाहता है, तो इसका सोर्स और Destination में भी एड्रेस क्या होगा, सोर्स ऑफ सोर्स पोर्ट और Destination Port क्या होगा, ठीक है, फोर्टी एट्टी ही होगा। तो कैसे ये कैसे आइडेंटिफाई करेगा कि किसको भेजना है डाटा, रिटर्न में डाटा किसको भेजना है, इसको भेजना है या इसको भेजना है, कैसे पता करेगा, इसमें कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो इस केस में आप ये सोच सकते हैं कि क्यों ना हम इसको आईपी से आइडेंटिफाई करा लें, जो इसकी आईपी है और इसकी आईपी है वो तो अलग-अलग होगी, ठीक है। मैंने आईपी मान लिया इसकी ए है और इसकी बी है और इसकी आईपी सी है मान लीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ से अब आईपी की मदद से अपने डाटा को भिजवाना चाहता हूँ। तो क्या होगा, देखिए अगर मैंने इस वाले डिवाइस से आईपी भेजना चाहा तो आईपी ए मैंने ये भेजा, ठीक है, इसका यूज़ किया, और आईपीसी मैंने इसका यूज़ किया, ठीक है, डिवाइस को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो उस केस में क्या होगा, देखिए जब ये प्रोसेस अपना इन्फॉर्मेशन मांगेगा या फिर डाटा मांगेगा तो ये भी आईपी भेजेगा, इसकी आईपी भी आईपी ए कहते हैं आईपी ए होगी और जिसको भेज रहा है उसकी आईपी भी सी होगी। तो देखिए इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं रहा, ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं रहा। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, इस केस में यूज़ करेंगे हम सॉकेट का। देखिए सॉकेट क्या करता है, वो आईपी एड्रेस और पोर्ट नंबर दोनों को ही कंबाइन कर देता है, ठीक है। उससे हमें हर एक प्रोसेस का एक यूनिक नंबर मिलता है। देखिए इसमें आईपी जोड़ दूंगा और 40 जोड़ दूंगा। अगर मैं यहाँ पर से भेज रहा हूँ आईपी एड्रेस ए का 40 और आईपी एड्रेस सी का 80 पोर्ट नंबर। तो देखिए ये चीज़ और दूसरा जो प्रोसेस है इसका आईपी क्या होगा, आईपी ए का 70 पोर्ट नंबर, आईपी सी का 80 पोर्ट नंबर। देखिए यहाँ पर डिफरेंस आ गया, ठीक है, डिफरेंस आ गया, इसको पता चल जाएगा आपके हाँ ये अलग प्रोसेस है, ये अलग प्रोसेस है, ठीक है। अगर ये भी देखिए एक्सेस करना चाहेगा, इसमें भी आपका 40 70 मान लीजिए, तो इसका जो आईपी एड्रेस है आईपी बी है और फिर 40 है और यहाँ पर आईपी पी सी है और फिर यहाँ पर सेवन एट्टी है, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं, सॉकेट का। तो यहाँ पर आईपी एड्रेस जो होगा वो 32 बिट का होता है, पोर्ट एड्रेस पोर्ट नंबर हमें पता है 16 बिट का होता है। देखिए TCP Header मैं आपको बता रहा हूँ, बाद में आपको मैं आईपी हेडर भी बताऊंगा, ठीक है, आईपी हेडर भी बताऊंगा, क्योंकि मैं एप्लीकेशन लेयर, फिर आपका टीसीपी आ गया, फिर उसके बाद आपका नेटवर्क लेयर आ गया, ठीक है। उसके बाद उसमें हम लोग आईपी एड्रेस को यूज़ करते हैं, तो आईपी एड्रेस में आईपी हेडर आएगा। आईपी हेडर किस तरह से काम करता है वो हम सीखेंगे बाद में, ठीक है। तो आईपी एड्रेस होता है 32 बिट का, ठीक है, फिर उसमें 16 बिट हम लोग ये ऐड करते हैं, तो हमारे पास एक सॉकेट मिलता है जिसको हम यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए यूज़ करते हैं एंड टू एंड पॉइंट, ठीक है। और टाइप और सॉकेट कितने होते हैं, टीसीपी होता है, यूडीपी होता है। अभी टीसीपी की बात करें तो टीसीपी सॉकेट की बात कर रहे हैं, ठीक है। यूडीपी की जब हम आगे बात करेंगे तो यूडीपी की बात करेंगे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आया कि क्या प्रॉब्लम थी, ठीक है, किसकी वजह से हमने सॉकेट को यूज़ किया, ये चीज़ समझ में आ गया। अब कोई भी आपसे पूछेगा तो आप बता देंगे ईजिली। अब आता है सीक्वेंस नंबर। थर्ड जो हमारे पास इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, देखिए वो मिलती है सीक्वेंस नंबर, जो कि थी 32 बिट की, ठीक है। अब ये सीक्वेंस नंबर मदद क्या करती है, इससे होता क्या है, ठीक है। सोर्स और डेस्टिनेशन, सोर्स पोर्ट और Destination Port से हम समझ गए कि हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं इंडिविजुअल पोर्ट्स को, वरना हम पोर्ट्स को आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, कौन सी प्रोसेस है उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन सीक्वेंस नंबर किस लिए चाहिए, देखिए use to ensure data arrival in order, ठीक है, इसको हम छोड़ देते हैं, इसको आप पढ़ लेना, ठीक है, इसको मैं आपको ऐसे समझा देता हूँ और फिर बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल क्या है इसको भी समझा दूंगा, ठीक है। देखिए सीक्वेंस नंबर क्या होता है, इसमें ऐड कर लेते हैं पेज।
अब हमारे पास क्या है, मेरे पास एक डाटा है, ठीक है। अब यहाँ पर ट्वेंटी जो हमारी बाइट्स हैं वो तो आपके हेडर के लिए यूज़ हो जाएंगी, ये आपके हेडर के लिए ऐड होगी। फिर बाकी की इन्फॉर्मेशन में हम लोग डाटा भेज देंगे, ठीक है। अभी डाटा मान लीजिए मैं भेज रहा हूँ हंड्रेड बाइट का डाटा है, हंड्रेड बाइट का डाटा है और टेन ट्वेंटी बाइट का ये है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी बाइट का टोटल बन गया, ठीक है। हेडर आ गया। अब हेडर में बहुत सारी चीज़ें होंगी ट्वेंटी बाइट्स में। अभी ट्वेंटी बाइट ले रहा हूँ मिनिमम, ट्वेंटी बाइट ऑप्शन को मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो ट्वेंटी पोर्ट में क्या क्या चीज़ें होंगी, सबसे पहला सोर्स पोर्ट आएगा, Destination Port आएगा, सीक्वेंस नंबर आएगा। तो सीक्वेंस नंबर जहाँ पर आएगा तो सीक्वेंस नंबर क्या करेगा, जो भी डाटा आता है, जो उसकी फर्स्ट बाइट होती है ना, ठीक है, फर्स्ट बाइट होती है, उसको एक सीक्वेंस प्रोवाइड करा देता है, ठीक है। फर्स्ट जो बाइट होगी उसको एक सीक्वेंस प्रोवाइड करा देगा। जैसे इसकी फर्स्ट बाइट मान लीजिए इसको मैं एक नंबर प्रोवाइड करा दे रहा हूँ दो सौ, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, सीक्वेंस नंबर इस दो सौ को स्टोर करके रखेगा, ठीक है। अभी कुछ भी हो सकता है, वन मिलियन में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कितना है थर्टी टू बिट है, टू की पावर थर्टी टू बिट्स, ठीक है। इतनी डाटा हम लोग ये सेव करा सकते हैं, इतने नंबर हम लोग सेव करा सकते हैं, मतलब इतने नंबर हम लोग किसी भी सीक्वेंस को दे सकते हैं, ठीक है। टू की पावर थर्टी टू, इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, मुझे याद नहीं है, ठीक है। टू की पावर थर्टी टू मैं नॉर्मली मान के चल रहा हूँ कि दो सौ इसको मिला सीक्वेंस नंबर इसकी फर्स्ट बाइट को, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, जो हेडर होगा जिसमें सीक्वेंस नंबर होगा वो किसको स्टोर करेगा, टू हंड्रेड को स्टोर करके रखेगा। क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि देखिए जब ये Destination के पास पहुंचेगा तो उसको पता चलेगा अच्छा दो सौ नंबर का आ गया, अब मुझे क्या करना है, नेक्स्ट डाटा लेना है। नेक्स्ट डाटा कैसे कैलकुलेट करेगा वो, ये देखिए, मान लीजिए मैं सौ बाइट भेज रहा हूँ, पहले जो बाइट है वो कितने की है, दो सौ की है, तो लास्ट वाली कितनी होगी, उसका नंबर कितना होगा, two hundred plus hundred minus one. Minus one क्यों करने पता है ना, क्योंकि यहाँ पर अगर मान लीजिए मेरे पास चार डंडे हैं इस तरीके से, इसको मैं जीरो असाइन कर रहा हूँ, तो ये वाला कितना होगा, तीन होगा, zero one two one two three होगा ना, एक कम होगा। उसी तरह से यहाँ पर ये कितना होगा, एक कम होगा, तीन सौ माइनस एक टू नाइनटी नाइन। तो ये जो आखिरी बाइट होगी वो कितना होगा, टू नाइनटी नाइन होगा। तो जब रिसीवर होगा, रिसीवर क्या मांगेगा, रिसीवर बोलेगा कि अब मुझे जो डाटा चाहिए वो टू नाइनटी नाइन के आगे का चाहिए, मतलब थ्री हंड्रेड का मुझे चाहिए। अब किस तरह से भेजते हैं, क्या क्या चीज़ें पास होती हैं वो हम बाद में जानेंगे। अभी अब ये जानिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि पहला जो बाइट है उसका एड्रेस, मतलब उसका जो बाइट नंबर, उसका जो सीक्वेंस नंबर होता है वो यहाँ पर ये स्टोर करके रखता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है देखिए, कभी भी जब भी हम टीसीपी यूज़ करते हैं तो उसमें जो डाटा कितना लेंथ है, टोटल जो लेंथ है वो मेंशन नहीं होती है, ठीक है, टोटल लेंथ मेंशन नहीं होगी, ठीक है, टोटल लेंथ कितनी है, जैसे वन ट्वेंटी, मैं तो यहाँ पर कैलकुलेट कर दे रहा हूँ लेकिन वहाँ पर मेंशन नहीं होगी टू हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है, वन हंड्रेड ट्वेंटी मेंशन नहीं होगा, और ना ही इसमें डाटा की लेंथ मेंशन होती है हंड्रेड है करके। अगर ऐसा होता तो मैं बाइट जोड़ लेता आगे की हेडर की ट्वेंटी बाइट और फिर हंड्रेड बाइट का ये हो गया, तो मुझे यहीं पर ही मिल जाता, ठीक है।
और अगर मुझे ये पता होता कि आपका टोटल हेडर कितना है या टोटल लेंथ कितनी है, ठीक है, तो उससे भी मैं कैलकुलेट कर लेता, हेडर माइनस कर लेता, ये निकल जाता। कहना क्या चाह रहा हूँ, देखिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर जो टीसीपी होता है वो ये दोनों ही इन्फॉर्मेशन नहीं रखता, टोटल लेंथ कितनी है, ठीक है, टोटल लेंथ कितना गया, पैकेट पैकेट का साइज़ कितना है, सेगमेंट का साइज़ कितना है, वो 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 नहीं रखेगा अपने पास, उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं रखेगा, और डाटा किस साइज़ का है वो भी इन्फॉर्मेशन वो नहीं रखेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से हम लोग कैलकुलेट नहीं कर पाते कि पहला सीक्वेंस अगर हमारे पास है तो लास्ट वाला बाइट का सीक्वेंस क्या होगा, ये हम कैलकुलेट नहीं कर पाते। तो रिसीवर कैसे कैलकुलेट करते हैं? रिसीवर इस तरीके से कैलकुलेट करता है कि आपने ये सेगमेंट भेजा तो वो सेगमेंट आपका आईपी एड्रेस से आता है, आईपी एड्रेस के अंदर जाएगा। तो ये सेगमेंट है, उसका एक हेडर है, और ये जो डाटा होता है, ये जो सेगमेंट है, ये आईपी के हेडर में जाएगा, पास ऑन होगा आईपी के हेडर में। तो आईपी का हेडर के पास इंफॉर्मेशन होती है कि उसका टोटल लेंथ कितनी है, तो वो क्या करेगा, अपने हेडर को इसके हेडर को माइनस कर देगा, तो यहाँ पर डाटा निकल आएगा। मान लीजिए 20 है, ये भी 20 है, और टोटल है आपकी मान लीजिए 140, तो यहाँ पर डाटा कितने का आ गया, 40 माइनस कर दूंगा तो 100 का डाटा आएगा। तो 100 का फर्स्ट सीक्वेंस अगर मुझे पता है 200 है, तो क्या मैं लास्ट वाला नहीं निकाल पाऊंगा? निकाल पाऊंगा। तो ये आईपी का यूज़ करता है। और आईपी का यूज़ कैसे करता है, क्योंकि मैंने आपको बताया हर एक जो लेयर होती है, पहले बताया रखा है मैंने ये कि हर एक जो लेयर होती है वो नीचे वाली लेयर से कम्युनिकेट करती है। तो टीसीपी जो होगा वो आईपी से पूछ लेगा, मतलब आपका नेटवर्क लेयर से पूछ लेगा कि भाई बता मेरे को कि इसका लेंथ कितनी थी, क्योंकि आईपी के पास टोटल लेंथ होती है, ठीक है, तो वहाँ से वो कैलकुलेट कर लेगा, ठीक है। तो अभी मैं क्या समझा रहा हूँ कि हर एक बाइट की एक सीक्वेंस होता है, ठीक है। और बाइट में ही क्यों रखते हैं, क्योंकि जो आपका टीसीपी होता है वो बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल को फॉलो करता है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, हर एक बाइट को एक सीक्वेंस देते हैं जो भी डाटा के साथ पास हो रही है। तो byte stream protocol such as such as TCP, TCP क्या है, बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है। इसी तरह से और प्रोटोकॉल भी होते हैं, लेकिन आपके कोर्स में टीसीपी ही है। तो टीसीपी को हम बता रहे हैं, is a type network communication protocol that drive data at a continuous unstructured stream of bytes, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि आपके जो लगातार बाइट्स यहाँ पर पास ऑन होते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम लोग लगातार बाइट्स को भेजेंगे, किसी भी तरह का इसमें गैप नहीं होगा, किसी तरह से टूटा नहीं जाएगा, को ब्रेक नहीं किया जाएगा, ठीक है। This mean the protocol treat the transmitted data as a sequence of byte without imposing any inherent message boundaries, मतलब इनहेरेंट बाउंड्री मतलब वो ब्रेक नहीं किया जाएगा अंदर, ठीक है, वो पूरा का पूरा एक सीक्वेंस में भेजा जाएगा। अब इससे प्रॉब्लम क्या आ रही है, ठीक है, और प्रॉब्लम आने की वजह से हमें यहाँ पर रैंडम इनिशियल सीक्वेंस नंबर क्यों यूज़ करना पड़ रहा है। अब रैंडम इनिशियल सीक्वेंस नंबर है क्या, इससे पहले हमें प्रॉब्लम समझनी पड़ेगी कि इसको यूज़ क्यों कर रहे हैं और टीसीपी इसको यूज़ क्यों करता है। मैंने एक सोर्स माना और ये आपका Destination है, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर ये डाटा को पास कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे पास ये आ गया सेगमेंट, ठीक है, यहाँ पर आ गया हेडर, ठीक है, यहाँ पर आ गया डाटा, इसकी फर्स्ट सीक्वेंस आ गई। फर्स्ट सीक्वेंस मान लीजिए जीरो, जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। सबसे पहले अगर जीरो से स्टार्ट करते हैं तो प्रॉब्लम क्या आती है, सबसे पहले यही सोचा गया था हम जीरो से स्टार्ट करते हैं सीक्वेंस को, उससे सही रहेगा, लेकिन इसमें प्रॉब्लम देखने को मिली बाद में। देखिए क्या प्रॉब्लम देखने को मिली वो देख लेते हैं। सबसे पहले अगर मैंने जीरो से स्टार्ट किया तो हेडर के अंदर सीक्वेंस नंबर के अंदर डाटा के स्टोर होगा जीरो, ठीक है, ये इसने भेजा।
ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये मान के चल रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ आपको कि जीरो से लेकर इसका जो साइज़ है डाटा का वो हंड्रेड है। वैसे हमें कैलकुलेट पता नहीं होता है, वो रिसीवर क्या करेगा, पता करेगा, कैलकुलेट करेगा आईपी की मदद से और फिर हमें एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। एक्नॉलेजमेंट वो ये बोलेगा कि नेक्स्ट वाला जो सीक्वेंस है उसको भेजो, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, दोनों काम हो जाते हैं, ठीक है। तो रिसीवर क्या करता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हंड्रेड बाइट का डाटा है तो जीरो से लेकर कितने तक जाएगा, नाइन्टी नाइन तक जाएगा। तो जब एक्नॉलेजमेंट आएगी तो एक्नॉलेजमेंट में क्या होगा, वो हंड्रेड मांगेगा, मतलब इसका कहने का मतलब कि नाइन्टी नाइन तक मिल गया मुझे, अब हंड्रेड भेज दे। तो ये दोनों काम कर देगा, मतलब ये बता भी देगा कि मेरे को मिल चुका है और तो अब आगे वाला जो सीक्वेंस ऑफ बाइट है उसको भेजे, ठीक है। तो यहाँ से जीरो से लेकर नाइन्टी नाइन तक ये इसने भेजा, ठीक है। इसको यहाँ से हटा देता हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद क्या करेगा, नेक्स्ट भेजेगा। अभी एक्नॉलेजमेंट यहाँ पर शो नहीं कर रहा हूँ, नेक्स्ट भेजेगा। नेक्स्ट कितने तक भेजेगा, हंड्रेड से लेकर वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक भेजेगा, ठीक है। उसके बाद क्या भेजेगा, टू हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक भेजेगा। इसी तरह से भेजता रहेगा, ठीक है। तो फिर टू हंड्रेड मतलब थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड में से थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन भेजता रहेगा, ठीक है। इस तरीके से इसने डाटा भेजा। मान लीजिए ये तो रिसीव हो गया, ये भी रिसीव हो गया, ये रिसीव हो गया, ये रिसीव नहीं हो पाया, ये पहुंच ही नहीं पाया वहाँ तक, ठीक है, ठीक है, ये नहीं पहुंचा, ये टाइम पे नहीं पहुंचा, ठीक है, पहुंचेगा लेकिन बाद में पहुंचेगा मान लीजिए, और लॉस भी हो सकता है क्या पता, ठीक है। मान लीजिए नहीं पहुंचा, अभी नहीं पहुंचा, तो यहाँ पर ये प्रोसेस की खत्म हो गई यहाँ पर, ठीक है। फिर क्या हुआ, एक और आपके पोर्ट नंबर ने, ठीक है, जिसका पोर्ट नंबर सेम था, इसको मैं एक पोर्ट नंबर दे देता हूँ फोर्टी, ये फोर्टी पोर्ट नंबर का है और ये एट्टी पोर्ट नंबर का है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने को क्या बोला, पोर्ट नंबर फोर्टी है, तो इसके साथ इसकी आईपी एड्रेस भी आएगा, आईपी ए मान लिया मैंने इसको, और इसका आईपी बी भी है, ठीक है। तो अब देखिए ये सीक्वेंस यहाँ पर खत्म हो चुका है, ये यहाँ पर प्रोसेस खत्म हो चुकी है। फिर क्या हुआ, मान लीजिए एक और प्रोसेस स्टार्ट हुई, ठीक है, उसका पोर्ट नंबर भी क्या था, फोर्टी था, ठीक है, और वो भी सेम प्रोसेस से आ रहा था, ए पी वन से आ रहा था, और इसने यहाँ पर डाटा भेजा, ठीक है, फिर से डाटा भेजा। तो अगर फिर से इसको जीरो से स्टार्ट कराऊँ तो जीरो से लेकर यहाँ पर नाइन्टी नाइन तक दोबारा डाटा भेजेगा, ठीक है, और फिर यहाँ पर क्या होगा, हंड्रेड से लेकर वन नाइन्टी नाइन तक दोबारा डाटा भेजेगा, ठीक है, हंड्रेड बाइट का ये इसका डाटा भी, ठीक है, मान लीजिए। और यहाँ पर जो डाटा नहीं पहुंचा था वो अब यहाँ पहुंच गया, ठीक है, क्यों पहुंचा, क्यों कुछ टाइम के बाद डिले के बाद पहुंचा, ठीक है, किसी राउटर ने उसको रोक लिया, ठीक है, क्यों आगे कंजक्शन था उसने रोक लिया उसको, बाद में भेजा, ठीक है, तो उस केस में वो यहाँ मिल जाएगा। तो कैसे पता चलेगा कि ये वाली प्रोसेस से आया था कि ये वाली प्रोसेस से आया था, पता नहीं चल पाएगा। तो उस केस में यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है अगर हम जीरो से स्टार्ट करते हैं तो। तो उसके लिए सोल्यूशन क्या निकाला, उसके लिए सोल्यूशन ये निकाला कि हम लोग क्या करेंगे, रैंडम इनिशियल सीक्वेंस नंबर ढूंढेंगे। मतलब जो आपका डाटा हम लोग भेज रहे हैं हेडर के साथ, जो सीक्वेंस नंबर हम लोग भेज रहे हैं, जो फर्स्ट बाइट है, ठीक है, उसका जो नंबर होगा उसको हम रैंडमली चूज करेंगे। रैंडमली वन मिलियन से कोई सा भी रैंडमली चूज कर सकते हैं, टू हंड्रेड, फिर फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड, सेवन हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड मान लीजिए चुन लिया। तो नेक्स्ट टाइम ये पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाएगी कि इसका जो सीक्वेंस नंबर है वो आपका सेम आए जो इसका था, बहुत ही प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी, ठीक है। तो कितनी हो जाएगी प्रोबेबिलिटी अगर हम निकालें तो सेम होने की वन अपॉइंट टू की पावर थर्टी टू।
इतनी प्रोबेबिलिटी है, बहुत ही माइन्यूट सी प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। इसको आप कैलकुलेट कर लेंगे अगर तो, तो यहाँ पर हमें जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम मिलती है कि सेम सीक्वेंस होने की, तो इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो उससे हम लोग क्या करते हैं, रैंडम इनिशियल सीक्वेंस को लेते हैं, ठीक है। ये प्रोवाइड क्या कराती है, सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है, प्रिवेंटिंग स्नूपिंग अटैक। सबसे पहले ये प्रिवेंट करवाती है कि कोई हैकर, ठीक है, वो हमारे डाटा को स्नूप ना कर रहा हो, ठीक है। वो कैसे, मान लीजिए यहाँ पर अगर इसी तरह से सीक्वेंस चले जीरो से लेकर हंड्रेड तक, इस तरह से चले, पहले से हमें पता हो कि जीरो से लेकर हंड्रेड तक चलना है, तो कोई दूसरा बंदा आके पैकेट को मैनिपुलेट करके भेज सकता है कि मेरे को भैया हंड्रेड से लेकर नाइन्टी नाइन वाला अपना भेज सकता है, हंड्रेड से लेकर नाइन्टी नाइन तक का, किसी तरह का वायरस भेज सकता है हंड्रेड से लेकर नाइन्टी नाइन तक का। और उसको पता है कि यहाँ जीरो से लेकर नाइन्टी नाइन चले गया, अब सेकंड पैकेट मैं भेज देता हूँ यहाँ से हंड्रेड से नाइन्टी नाइन तक का, ठीक है। तो बीच में वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। मिटिगेटिंग टीसीपी रीसेट अटैक, अब ये रीसेट होता है, आपका एक फ्लैग होता है जो कि क्या कहता है, रीसेट कर देता है पूरे कनेक्शन को, ठीक है। तो वहां पर वो भी भेज सकता है क्योंकि उसको पता तो है ही कि सीक्वेंस ये आ रहा है जीरो से नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन से हंड्रेड तक, ठीक है। वो उसको बीच में मैनिपुलेट करके वहां पर उसको रीसेट भी कर सकता है। Reliability and data integrity, avoiding sequence number overlap, जो सीक्वेंस नंबर ओवरलैप होता है, जो मैंने आपको प्रॉब्लम यहाँ पर दिखाई, जो मैं यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिली थी, वो यहाँ पर नहीं होगी अगर हम रैंडम इनिशियल सीक्वेंस नंबर का यूज़ करते हैं, मतलब रैंडम नंबर क्रिएट करते हैं तो। अवॉइड रिप्लाई ऑफ ओल्ड पैकेट, तो यहाँ पर ओल्ड पैकेट आ रहा है, जिसमें यहाँ पर था ये पैकेट और ये पैकेट बिल्कुल सेम थे, ठीक है। तो कैसे पता चलेगा कि कौन सा किस प्रोसेस से आया है, ठीक है, क्योंकि दोनों का सीक्वेंस नंबर सेम है, वही पोर्ट नंबर सेम है, वही आईपी एड्रेस सेम है, ठीक है। तो कैसे पता चलेगा, नहीं पता चलेगा। तो उस केस में क्या होगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो उससे उसका सोल्यूशन भी आप क्या कर सकते हैं, रैंडम नंबर इनिशियल सीक्वेंस से सोल्यूशन उसका दे सकते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आया होगा कि क्या होता है सीक्वेंस नंबर और किस तरह से उसको हम प्रिवेंट करते हैं, कहाँ कहाँ पर हम random initial sequence number use करते हैं और क्यों करते हैं। फिर हमने सीखा था सीक्वेंस नंबर, ये आपको बता दिया मैंने आपको, फिर सॉकेट्स के बारे में बता दिया, ठीक है। तो इसका रिवीजन आप अच्छे से कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या सीखेंगे, एक्नॉलेजमेंट नंबर सीखेंगे और आपका जो हेडर लेंथ बाइट होती है और जो फ्लैग्स होते हैं उनके बारे में सीखेंगे। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा। यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks के नेम से, यहाँ पर मैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क पे वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आप हमारी playlist में चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क्स पे वीडियो मिल जाएंगी। अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.